इस वीडियो में उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर चौथा लेकर आ रहे हैं और यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है ये है कि स्वर्ण शब्द कैसा है, क्या यह तत्सम है, तद्भव है, देशज है या फिर विदेशी है। आपको दो सेकंड में अपना उत्तर कमेंट करके बताना होगा। देखिए, जो स्वर्ण शब्द होता है ये तत्सम होता है। तत्सम उसे कहते हैं जो कि संस्कृत के समान होता है लेकिन हिंदी नहीं होता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं तत्सम। इससे जो शब्द निकलता है, इसका मतलब निकलता है, जिसका प्रयोग हम हिंदी में करते हैं, उसको हम कहते हैं तद्भव। और स्वर्ण का तद्भव क्या होगा? सोना, ठीक है। तो यहाँ पर स्वर्ण कौन सा शब्द होगा? ये तत्सम होगा, यानी कि पहले वाले का पहला वाला विकल्प सही है। दूसरे और तीसरे में आपको विलोम बताना है। आय का विलोम क्या होगा? व्यय होगा, अल्प होगा, हानि होगा या फिर अपचय होगा? बताइए दो सेकंड में। देखिए, आय का आय मतलब होता है इनकम और व्यय मतलब होता है खर्च, यानी आय का उल्टा होगा व्यय। जड़ का विलोम क्या होगा? कहा जाता है कि वो तो एकदम जड़ बुद्धि है, ठीक है। जड़, जड़ और चेतन। जड़ मतलब जिसके पास बुद्धि ना हो या फिर ना के बराबर हो, और चेतन मतलब जिसके पास बुद्धि हो, यानी जड़ का विलोम क्या हो जाएगा? चेतन हो जाएगा। इसमें से बताना है आपको कि पुल्लिंग कौन सा है। चौथे नंबर का क्वेश्चन हम कवर कर रहे हैं। पुल्लिंग पूछा गया है, मणि, झील और चांदी, ये तीनों स्त्रीलिंग है, लेकिन जो मोती है ये क्या है? पुल्लिंग है। तो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग वाला चैप्टर ऑलरेडी कवर है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में अगर आप हिंदी वाली पूरी वीडियो को देख जाते हैं तो आपको किसी भी एग्जाम के लिए कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। पांचवा में पूछा गया है कि फूल का पर्यायवाची कौन नहीं है। देखिए, फूल का पर्यायवाची होता क्या है? जैसे प्रसून होता है, मंजरी होता है, गुल होता है, सुमन होता है, कुसुम होता है, लेकिन यहाँ पर तनुजा जो शब्द है ये फूल का पर्यायवाची नहीं है। तनुजा मतलब क्या होता है? तनुजा मतलब होता है बेटी या फिर पुत्री। आगे बढ़ते हैं तो अगला है और इसमें आपको छंद बताना है कि रस खाने कबो इन आखिन ते ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। इसमें आपको बताना है कि छंद कौन सा है। दोहा है, सवैया है, मालिनी है या फिर सोरठा है, बताएं। इन पंक्तियों में आप देखेंगे तो 22 से 26 वर्ण वाले चार तरह के आपको देखने को मिलेगा, और जहां पर इस तरह की कंडीशन आ जाती है उनको हम क्या कहते हैं? उनको कहते हैं सवैया। आच्छादित का विच्छेद आपको बताना है। आच्छादित, आच्छादित का अगर हम इसको तोड़ेंगे तो क्या होगा? यहाँ पर आपके चार विकल्प हैं। इसके लिए सही उत्तर होगा आधन छादित, आधन छादित। अब आठवें क्वेश्चन में आपको बताना है कि घोष वर्ण कौन सा है। घोष, अघोष, ये आप पढ़े ही होंगे, तो आपको घोष बताना है। तो यहाँ पर जो घोष है ये केवल द है, बाकी प, ट और फ ये अघोष वर्ण है। आगे बढ़ते हैं तो नौवें और दसवें में आपको अशुद्ध शब्द पहचानना है, जैसे कि कल्याण है, भाषा है, नमस्कार है और कल्याण है। बताइए कि इनमें से अशुद्ध क्या है।
आप अपना उत्तर बताने के लिए इस तरह प्रयोग करिए कि नौवें का डी होगा, ठीक है। नौवें का जो डी है ये गलत है क्योंकि कल्याण नहीं होता है, कल्याण होता है। दसवां में बताइए, अक्षत, क्षमा, अच्छत या फिर नक्षत्र। अगर आपको वीडियो के क्वालिटी से कोई शिकायत है तो क्वालिटी वाली सेटिंग में जाकर सही कर सकते हैं। ये वीडियो हाई क्वालिटी में अपलोडेड है। तो यहाँ पर दसवें की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे होगा अच्छत, ये गलत है, अच्छत कोई शब्द नहीं होता है। यहाँ पर आपको बताना है कि कौन स्वर नहीं है। हमारी स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा है और इसके ज़्यादा रहने के मुख्य रूप से दो कारण है, ताकि आपके समय को बचाया जा सके और दूसरा आप कम समय में ज़्यादा क्वेश्चनों को हल करना भी सीखें ताकि आप परीक्षा में अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो यहाँ पर अ, ए, उ ये स्वर है लेकिन वह क्या है, व्यंजन है। ये तो काफ़ी आसान क्वेश्चन हो गया। जहाँ पर उपमेय में उपमान की समानता की संभावना व्यक्त की जाती है वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा होता है, उपमा होता है, रूपक होता है या फिर संदेह होता है? बताएं। तो जहाँ पर उपमेय में उपमान की समानता की संभावना व्यक्त की जाती है वहाँ पे होता है हमेशा और हमेशा उत्प्रेक्षा अलंकार। यहाँ पर करपट एक शब्द है, ये तत्सम है, ठीक है, इसका तद्भव आपको बता देना है। तद्भव क्या होगा? तद्भव मतलब कि उससे निकला हुआ, मतलब जिसको हम हिंदी भाषा में आसानी से प्रयोग करते हो। तो करपट का मतलब होता है कपड़ा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और चौदहवें और पंद्रहवें में आपको बताना है कि मुहावरा दिया गया है और वहाँ पर एक रिक्त स्थान आपको इसे भरना होगा। जैसे अपनी क्या अलग पकाना, खिचड़ी पकाना, खीर पकाना, दाल पकाना और रोटी पकाना। आप ये मुहावरा जानते होंगे, अपनी खिचड़ी अलग पकाना। जैसे कि किसी चीज़ के लिए कोई प्लान बनाया जा रहा है, अधिकतर लोग एक साथ हैं लेकिन एक व्यक्ति अलग है। लोग कहते हैं कि देखो वो तो अपनी खिचड़ी अलग पका रहा है। अक्ल की क्या दौड़ाना, घोड़े दौड़ाना, हाथी दौड़ाना, कुत्ते दौड़ाना या फिर शेर दौड़ाना। ये मुहावरा है, तो अक्ल के घोड़े दौड़ाए जाते हैं, ठीक है। पढ़ रहा था, इसमें कौन सी क्रिया है? पढ़ रहा था। देखिए जब आ, दो क्रियाओं के संयोग में कोई क्रिया दिखती हो तो इसको हम कहते हैं संयुक्त क्रिया। उससे पढ़ा ही नहीं जाता, उससे खाया ही नहीं जाता, उससे रोया ही नहीं जाता। तो जहाँ पर इस तरह का कोई शब्द आ जाए वहाँ पर होता है क्या? भाववाच्य। अठारहवां और उन्नीसवें में आपको चार वाक्य मिलेगा और इस चारों में से बताना होगा कि कौन एक अशुद्ध है यानी कि गलत है। एक प्रलय हुंकार हुआ, एक प्रलयंकर हुंकार हुआ, मेरा नाम राम है, यह काम आप पर निर्भर है। ये सही है, ये भी सही है, इन दोनों में से एक गलत है, बताइए कौन है। यहाँ पर आपके सामने फिफ्टी फिफ्टी हो गया। तो यहाँ पर जो आपका सही उत्तर होगा, यहाँ पर देखिए प्रलय हुंकार हुआ और प्रलयकारी प्रलयंकर हुंकार हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर ये बी वाला गलत है और इस क्वेश्चन के मुताबिक जो गलत है उसको सही बताना है, यानी कि अठारहवां का बी वाला उत्तर सही होगा।
एक ऐसी एकाध बात और देखने में आती है, ऐसी एकाध बातें और देखने में आती हैं। हमारे शिक्षक प्रश्न करते हैं, मैं आपके दर्शन करने आया हूँ, ये सही है, ये सही है, इन दोनों में से आपको बता देना है कौन गलत है। देखिए यहाँ पर गलत है आपका बी वाला, और क्वेश्चन के मुताबिक जो गलत है उसको आपको सही बताना है, यानी कि आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी रस का स्थायी भाव क्या होता है? बी रस का स्थायी भाव होता है उत्साह, ठीक है। उसी तरह अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हास्य रस का स्थायी भाव क्या होगा तो क्या बताएंगे? हास्य का होता है हास्य, ठीक है। श्रृंगार रस का क्या होगा? श्रृंगार रस का होता है रति, ठीक है। और रौद्र रस का अस्थायी भाव आप हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। रौद्र रस का अस्थायी भाव आप हमें कमेंट करके बताएंगे। राजपुत्र में कौन सा समास है ये आपको बताना है। रौद्र किसका अस्थायी भाव है ये आप हमें बताइए। और राजपुत्र, देखिए अगर आप समास और संधि की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको विच्छेद आना चाहिए। अगर आपके पास विच्छेद की अच्छी जानकारी है तब आपको समास में कोई दिक्कत नहीं होगी। राजपुत्र मतलब होता है राजा का पुत्र, ठीक है। और यहाँ पर क्या दिखा है आपको? का। तो क्या होता है, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए जो ये कारक होते हैं, जहाँ पर इन कारकों का प्रयोग हो वो हमेशा होता है तत्पुरुष। जहाँ पर दो लोग हों और दोनों प्रधान हो, जैसे माता पिता, भाई बहन, चोर सिपाही, तो यहाँ पर होता है द्वंद्व। जहाँ पर कोई नंबर दिख जाए वहाँ पर होता है द्विगु, जैसे कि चौराहा, त्रिरत्न, पंचवटी। जहाँ पर उपमेय और उपमान वाली स्थिति आ जाए वहाँ पर होता है कर्मधारय। तो इस क्वेश्चन में राजपुत्र में तत्पुरुष। बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? बस से, कर्ता ने कर्म को करण से, यानी कि से हो जाएगा। अब देखिए से एक जगह और आता है, जैसे पेड़ से फल गिरता है, ठीक है, तो यहाँ पर भी से है, लेकिन यहाँ पर जो से है ये अलग होने के भाव में है, पेड़ से फल अलग हो रहा है, लेकिन यहाँ पर बच्चे बस के साथ जा रहे हैं, तो जहाँ पर साथ जाएंगे वहाँ पे करण होगा, जहाँ से अलग होगा वहाँ पर अपादान होगा, ठीक है। तेईस चौबीस में आपको एक शब्द बताना है, मतलब कि विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट लोगों के सामने दिया गया विद्वतापूर्ण भाषण को आप एक शब्द में क्या कहेंगे? संभाषण, अभिभाषण, अपभाषण या फिर अनुभाषण। तो इसको हम कहेंगे अभिभाषण। जैसे राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है संसद में, राज्यपाल का अभिभाषण होता है विधानसभा में। जिसके पास कुछ भी ना हो उसको हम क्या कहेंगे? गरीब कहेंगे, अकिंचन कहेंगे, दरिद्र कहेंगे या फिर विनीत कहेंगे।
बताएं। इसको हम कहेंगे अकिंचन। अंगूठा दिखाना, इसका अर्थ आपको बताना है। जैसे कोई किसी के पास कुछ मांगने गया और उसने अंगूठा दिखा दिया, मतलब कि इनकार कर दिया। बड़े इच्छा से वो गया वहाँ पे कि उसको मिल जाएगा, लेकिन उसने अंगूठा दिखा दिया, यानी कि उसने इनकार कर दिया। अब देखिए यहाँ पर हमने 26 से 50 वाले क्वेश्चन को छोड़ दिया है जो कि मैथ के थे, और मैथ के लिए जो क्वेश्चन है उनकी हम अलग वीडियो अपलोड कर रहे हैं लेखपाल वाली प्लेलिस्ट में ही, तो वहाँ जाकर आप उसे देख सकते हैं। यहाँ पर उसे कवर ना करने का मेन रीज़न ये है कि इस वीडियो को 30 से 40 मिनट के अंदर अंदर ख़त्म करना। तो शुरू करते हैं इक्यावन नंबर से। भारतीय मानक समय किस रेखांश पर अपनाया जाता है? जो भारतीय मानक समय है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ये बयासी दशमलव पाँच पूर्वी रेखांश पे है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको विकल्प दिया गया है और यहाँ पर हमने उत्तर भी बता दिया है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगर आप देखेंगे तो जो इलाहाबाद के निकट मिर्ज़ापुर है उससे होकर के ये जाती है, और अगर आप देखेंगे जीएमटी से, तो जीएमटी से जो हम लोगों का टाइम है ये साढ़े पाँच घंटे आगे है। भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? किस नदी को हम कहते हैं वृद्ध गंगा? तो ये है गोदावरी। गोदावरी को वृद्ध गंगा के नाम से भी जानते हैं। एशियाई युवा खेल 2021 की मेजबानी कौन देश किया? एशियाई युवा खेल ये किया चीन, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं OCA, ठीक है। अगला है कि हाल ही में किस देश ने ओपेक 16 नाम का एक नया सैन्य निगरानी उपग्रह लॉन्च किया है? ओपेक कहते हैं, ओपेक जो, और इसको लॉन्च किया गया था जुलाई में। अगर आप देखेंगे तो 6 जुलाई था डेट, 6 जुलाई 2020, तो ये किया गया था इजराइल के द्वारा। वेनसांग किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था? आपके ऑप्शन है चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, हर्षवर्धन या फिर रुद्र दामन। बताएं। देखिए अगर आप देखेंगे वेनसांग के बारे में तो वेनसांग 630 से लेकर के 643 ईस्वी के मध्य हर्षवर्धन के टाइम पीरियड पे भारत आया था, यानी कि आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। महमूद गजनी निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध मंदिर पर धावा बोला था? महमूद गजनी को आप देखेंगे तो ये बस अब भारत में लूटपाट के लिए ही जाना जाता है। तो महमूद गजनी ने भारत में 1025 ईस्वी में धावा बोला था और ये था आपका सोमनाथ का मंदिर, ठीक है, सोमनाथ का मंदिर। अब आप कमेंट करके बताइए कि सोमनाथ का मंदिर कहाँ पर है, सोमनाथ का मंदिर कहाँ है, ये आप हमें बताएंगे कमेंट करके। संतावन नंबर में देखते हैं, यहाँ पर देखिए एक सूची पहली है और एक सूची दूसरी है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर उसका नाम है, यहाँ पर उसकी जगह है, तो गलत कौन सा है, गलत कौन सा है?
देखिए यहाँ पे, यहाँ पर है केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान रुड़की, तो ये बिल्कुल यहीं पर है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर, तो ये भी जोधपुर में है। औषधि अनुसंधान संस्थान कानपुर, तो ये कानपुर में नहीं है, ये है यूपी में ही, लेकिन कानपुर में नहीं है, यह है लखनऊ में। तो अगर यूपी का कोई एग्जाम है तो जाहिर सी बात है कि ये क्वेश्चन पूछा ही जा सकता है, यानी कि आपका उत्तर होगा सी वाला, क्योंकि इस क्वेश्चन में कहा गया था कि जो गलत है उसी को आपको बताना है। यहाँ पर उसी तरह बताना है कि किसका मिलान सही नहीं है। हिंदू विवाह अधिनियम क्या 1955 में आया था? इसके अलावा गर्भ का चिकित्सीय समापन अधिनियम क्या 1971 में आया था? महिलाओं पर घरेलू हिंसा अधिनियम 1990 में आया था। महिलाओं पर क्रूरता उन्नीस सौ पंचानवे में आया था। यहाँ पर आपको बताना है कि कौन गलत है। तो यहाँ पर देखिए ये सही है, दूसरा वाला भी सही है, और अगर हम घरेलू हिंसा अधिनियम की बात कर रहे हैं तो ये 1990 में नहीं आया था, ये बहुत बाद में आया है और ये है 2005। ठीक है, अगला है कि भारतीय अशांति का जनक किसे समझा जाता है? भारतीय अशांति का जनक तो ये है बाल गंगाधर तिलक। मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? मुद्रा की कितनी आपूर्ति होनी है, ये कंट्रोल कौन करता है? ये करता है नीति आयोग, वित्त आयोग, आरबीआई या फिर व्यापारिक बैंक। तो ये किया जाता है आरबीआई के द्वारा। आरबीआई को 1935 में बनाया गया, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? अलीगढ़ आंदोलन ये थे सर सैयद अहमद खान। ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार आपसे परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। बासठ नंबर देखते हैं तो भारत की संसद की वित्तीय समितियां निम्नलिखित में से कौन सी है? मतलब ऐसी समिति कौन है जो कि वित्तीय देखरेख को, वित्तीय काम में देखरेख करती है? लोक लेखा समिति ये बिल्कुल करती है, प्राकलन समिति ये भी करती है, और लोक उपक्रम समिति यानी कि ये भी करती है। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सभी। वैद्युत आवेश का एसआई एकक क्या होगा, मतलब मात्रक क्या होगा, बताएं। एक से दो सेकंड आपके पास है। तो वैद्युत आवेश का मात्रक होता है कुलाम, एसआई में कुलाम होता है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। कुलाम में आप देखते हैं कि ये माइनस और प्लस में होता है, इंद्रधनुष में होता है। अब जो गलत है उसी को आपको बताना है। ठीक है, तो बताइए। पृथ्वी की ओर सबसे अंदर रंग के रूप में बैंगनी प्रकाश। अब देखेंगे आप तो यहाँ पे होता है विबग्योर, इस तरह होता है। कहा गया है कि पहले बैगनी होता है, बिल्कुल होता है, ये तो सही है। प्रकाश की ओर इसकी वक्रता का झुकाव झुकाव होता है। आकाश की ओर सबसे बाहर रूप में लाल रंग, ये भी होता है, रेड। पृथ्वी की ओर सबसे अंदर में लाल रंग, ये गलत है। लेकिन क्वेश्चन में कहा गया है कि जो गलत है उसी को आप बताइए, यानी कि उस हिसाब से इस क्वेश्चन के मुताबिक ऑप्शन नंबर चौथा यानी कि डी वाला सही हो जाएगा। इसको आप याद रखिए, ये पूछा जाता है कई बार। पौधे में प्रकाश संश्लेषण में के उत्पाद कौन से हैं? प्रकाश संश्लेषण अगर होना है तो क्या क्या चाहिए, ये पूछा गया है। तो प्रकाश संश्लेषण के लिए चाहिए जल, ऑक्सीजन और कार्बोहाइड्रेट। यानी कि अगर आप प्रकाश संश्लेषण वाली क्रिया को देखिए तो ये होता है six C O two twelve H two O और यहाँ पर प्रकाश या फिर हरित पौधे, यहाँ पर हो जाता है C six H twelve O six धन सिक्स ओ टू धन सिक्स एच टू ओ, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। निम्नलिखित में से वह पदार्थ कौन सा है जो 14 वर्ष की आयु तक के बच्चों के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है? मतलब 14 साल के कम उम्र वाले बच्चों को क्या खिलाया जाना चाहिए ताकि उनका विकास हो सके अच्छे तरीके से? ये होता है प्रोटीन। प्रोटीन वैसे जो दालों में मिलता है, और यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर पहला सही होगा। पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहते हुए वायु में रंगहीन हो जाता है? अगर पीतल किसकी मौजूदगी में रहेगा तो रंगहीन हो जाएगा, बताएं। तो ये होता है आपका हाइड्रोजन सल्फाइड के उपस्थिति में। उच्चतम न्यायालय के द्वारा 13 जनवरी 2020 को दिए गए आदेश के बाद किस शहर में 14 बड़ी निर्माण परियोजनाओं स्थलों पर एंटी स्मॉग गन उपकरण लगाए गए? एंटी स्मॉग गन उपकरण मतलब कि ये जो वायु प्रदूषण को कम करता है, जल की बूंदों का छिड़काव करता है ताकि वायु प्रदूषण पर कंट्रोल किया जा सके, तो ये किया गया दिल्ली में। हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा कोविड नाइन्टीन के मामलों को ट्रैक करने के लिए किस नाम का एक ऐप लॉन्च किया गया है? काफ़ी आसान क्वेश्चन है क्योंकि सभी लोगों ने कभी न कभी इसको ज़रूर डाउनलोड किया था, और यह है आरोग्य सेतु ऐप। इग, इग्लू क्या है? इग्लू, इग्लू का नाम आप सुने होंगे। अगर आप देखेंगे तो जो सातवीं आठवीं किताबें थी उसमें एक चैप्टर था इंग्लिश में ये। तो ये होता है गुंबद के आकार का एक घर या झोपड़ी जो कि कठोर बर्फ की सिल्ली से बनाया जाता है, जिसमें एस्किमो रहते हैं, मतलब कि इस टाइप का होता है, इसको हम इग्लू बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वीरता पुरस्कार है, बताएं।
वीरता पुरस्कार कौन सा है? वीरता पुरस्कार है परम वीर चक्र। इकबाल सम्मान ये नहीं है। द्रोणाचार्य पुरस्कार ये खेलों में दिया जाता है। भारत रत्न ये कई फील्डों का मिला करके दिया जाता है, लेकिन परम वीर चक्र, महावीर चक्र, ये सारे वीरता पुरस्कार है। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? गन्ना उत्पादक राज्य, सबसे ज़्यादा गन्ना होता है उत्तर प्रदेश में और इसलिए उत्तर प्रदेश ही होगा गन्ना उत्पादक राज्य। देवदास के लेखक कौन है? जो पुस्तक है देवदास, इसके लेखक कौन है बताइए। डायरेक्ट क्वेश्चन है, सही उत्तर होगा शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किन कार्यों के लिए प्रदान किया जाता है? जो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है ये विज्ञान में दिया जाता है और विज्ञान के विभिन्न शाखाओं में अगर आप कोई भी योगदान देंगे तब आपको मिलेगा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। अग्नि फाइव क्या है? अग्नि फाइव का आप नाम सुने होंगे, ये एक मतलब मिसाइल टाइप का है। तो यहाँ पर बताना है कि ये क्या है। तो ये एक स्वदेशी मिसाइल है और ये मार कहाँ से कहाँ पर करती है? तो सतह से सतह पर, और यह स्वदेशी मिसाइल है, नाम है अग्नि फाइव। तो इतना अगर आप जानते हैं तो काफ़ी है। आगे बढ़ते हैं तो अगला है, अब देखिए यहाँ पे ग्राम विकास वाला सेक्शन शुरू हो गया जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। मनरेगा कार्यक्रम में भारतीय संविधान के मुताबिक मनरेगा को किस आर्टिकल में रखा गया है? मनरेगा में जो आपको रोजगार देने की बात की गई है या फिर और सब, तो मनरेगा को किस आर्टिकल में रखा गया है वो इस क्वेश्चन में पूछा गया है। यह है आर्टिकल 43। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना है? यूपी में पूछा गया है, यह है नरौरा में, ठीक है, तो नरौरा में है। क्या आप बता सकते हैं कि यह कौन सा जिला है? तो आप बताइएगा कमेंट करके। किस राज्य सरकार ने 10वीं और 12वीं एवं स्नातक के छात्रों के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम की घोषणा की है? इंटर्नशिप होगा, ये होगा उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा घोषणा की गई है। एक ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितने परसेंटेज पद आरक्षित होने चाहिए? बताइए। 79 नंबर का क्वेश्चन है। ये है 50, हालांकि हो नहीं पाता है, लेकिन 50 की बारे में बात की गई है। 2019 में इसके, 2009 में इसके बारे में बात की गई थी। ब्रिटिश शासन के दौरान यूपी में भूमि पंजीकरण किस अधिकारी के द्वारा किया जाता था? अगर हम ब्रिटिश शासन की बात करें, ब्रिटिश शासन के समय की बात करें तो ये किया जाता था लेखपाल के द्वारा। अति लोकप्रिय भारतीय पत्रिका कल्याण कहाँ से प्रकाशित होती है? कल्याण प्रकाशित होती है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से। फर्रुखाबाद जाना जाता है किस चीज़ के लिए? ये क्वेश्चन मंडी परिषद में भी पूछा था। तो यूपी ट्रिपल एस सी में ये क्वेश्चन इस तरह का पूछा ही पूछा जाता है। फर्रुखाबाद, तो फर्रुखाबाद है, आ, जाना जाता है किसके लिए? तो ये जाना जाता है हाथ की छपाई के लिए, ठीक है, जिसको हम जरदोजी कहते हैं, जरदोजी।
अगला है कि अंबेडकर विशेष रोजगार योजना, जिसको ए वाई ए वी आर वाई कहते हैं, इसके तहत समान श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए इकाई लागत प्रतिशतता एवं अधिकतम आर्थिक सहायता, जिसको सब्सिडी बोलते हैं, ये कितनी है? ये है 25% यानी कि पचहत्तर सौ। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम के तहत मध्याह्न भोजन के पकाने, परोसने और उपभोग करने में स्वच्छता का ध्यान रखने के लिए जांच पड़ताल कितने टाइम पर होना चाहिए? सरकार ने कहा है कि जांच करिए और ये करिए रोज, दैनिक, सप्ताह में मत करिए, महीना का मत करिए, रोज करिए। 2011 जनगणना के मुताबिक यूपी के किस जिले की साक्षरता सबसे अधिक है? यहाँ से जनगणना से बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर आप देखेंगे सबसे अधिक तो ये होगा गौतम बुद्ध नगर, कितना था तो लगभग 80%, एग्जैक्ट पूछे तो 80.1%। इसके बाद गाजियाबाद, ठीक है, उसके बाद कानपुर नगर और उसके बाद लखनऊ। लखनऊ का इस 79, लखनऊ का अगर आप देखेंगे तो 77.3 है, कानपुर का 79.7 है और गाजियाबाद का 78.1 है। तो सबसे अधिक कहाँ का है? गौतम बुद्ध नगर का। फेसबुक के द्वारा राज्य में महिलाओं के लिए वी थिंक डिजिटल नाम की एक पहल शुरू की गई है, आपको बताना है किस राज्य में। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन में अधिकतर आपका उत्तर उत्तर प्रदेश ही होगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश का एग्जाम रहेगा तो जाहिर सी बात है कि यूपी के अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर भी आपको इस तरह के क्वेश्चनों का प्रैक्टिस करना चाहिए। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम का उद्देश्य निम्नलिखित क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण है, लेकिन केवल यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा इसमें से वाक्य इसे पूरा करेगा। देखिए सामाजिक वानिकी कार्यक्रम केवल नगरीय औद्योगिक संपदाओं में वृक्षारोपण को बताता है। उत्तर प्रदेश के राजमार्ग भू नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? यूपी में राजमार्ग वाला सिस्टम ये लाया गया 1945 में। उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार अधिनियम 1950 अंतर्निहित है, किस अनुसूची में इसको रखा गया है वो इस यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इसको रखा गया है नौवीं अनुसूची में, ठीक है, तो इसको रखा गया है नौवीं अनुसूची में। क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी भारत के राज्यों में कौन सा स्थान रखता है? जनसंख्या से पूछा गया होता तब तो आप बता दिए होते कि पहला, लेकिन क्षेत्रफल के हिसाब से ये रखता है चौथे स्थान पे, ठीक है। कुल मिलाकर के यहाँ पर 2,40,928 वर्ग किलोमीटर यहाँ पर क्षेत्रफल है। अगर आप देखेंगे तो राजस्थान पहले नंबर पे है, लेकिन यूपी चौथे नंबर पे है। जो नौवीं पंचवर्षीय योजना थी संतानवे से लेकर 2002 में, इसमें ग्रामीण क्षेत्रों में बीपीएल के लिए निश्चित की गई वार्षिक पारिवारिक आय का स्तर क्या था? मतलब उस दौरान कितनी आपकी आय होगी तब आपको बीपीएल कार्ड जारी किया जाएगा, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है।
तो इसके लिए सही उत्तर होगा आपका बीस हज़ार। यूपी में परंपरागत औद्योगिक वस्तु क्षेत्र उत्पादन में मीट्रिक टन के रूप में अधिकतम योगदान किसका है? यूपी में सबसे ज़्यादा उत्पादन किसका होता है, ये पूछा गया है। चूँकि यहाँ पे गन्ना ज़्यादा होती है तो जाहिर सी बात है कि चीनी का उत्पादन ज़्यादा होगा। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम, जिसको हम एन आर डी डब्ल्यू पी कहते हैं, इसके मुताबिक 2022 तक देश के हर ग्रामीण व्यक्ति को उनके घरेलू परिसरों में या फिर उनके घरों में क्षैतिज या फिर ऊर्ध्वाधर दिशा में 50 मीटर की दूरी पर कम से कम कितने लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन पेयजल उपलब्ध होना चाहिए? क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है, तो ये इसका उत्तर जान लीजिए, ये है 70 लीटर। यूपी में वर्तमान समय में कुल कितने राजस्व न्यायालय काम कर रहे हैं, वर्तमान समय में पूछा गया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये हो जाएगा 2333 राजस्व न्यायालय। यूपी में परंपरागत भूमि मापन इकाई क्या है, बताएं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ज़रूर लाइक कर दें। यूपी में है बीघा। यूपी में सीमांत कृषक किसको कहते हैं? सीमांत कृषक यूपी में सीमांत कृषक उसको कहते हैं जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि हो। एक हेक्टेयर से कम वाले को हम सीमांत कृषक कहते हैं। लाल मिट्टी कहाँ पाई जाती है यूपी में? यूपी में लाल मिट्टी कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है मिर्जापुर और झांसी में। यूपी में कौन सा जिला अवनालिका अपरदन से सबसे ज़्यादा प्रभावित है? अवनालिका मतलब जहाँ कटाव होता है, तो यहाँ पे अवनालिका अपरदन से सबसे ज़्यादा प्रभावित है इटावा। जनरथ नाम दिया गया था, जनरथ किसका? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो निम्न लागत की एसी बस होती है, जिनको आप देखते हैं जो रोडवेज से चलती हैं, ये इन पर लिखा होता है जनरथ, अगर आप ध्यान दिए होंगे तो इसके लिए ऑप्शन नंबर डी वाला सही होगा। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब शुरू किया गया? किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में, यहाँ पर आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पर हमने पचहत्तर क्वेश्चन कवर किया है। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपका स्कोर पचहत्तर में कितना है, और इसी तरह के वीडियोज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। Thank you.